तो आज है मंडे और इस ब्लोग मैंने मंडे मॉर्निंग से साथ किया है अभी चाइम हो रहा है दस आज हमारे धर पर सबस्क्राइब करना तर्फिक्त किया है मैंने देपको तैयार करके स्कूल ही जा है और उसके बाद जाती मैंने सावर लेकित सर्गों भी नहाया हुआ है और इसके बाद मैंने वेस पहना हुआ है यहाली साष। इस सारी बहुत साथ है मिरे पास काफी दिनों पहले मैंने इसे क्याइना बं कर दिया था पर फिर चाहद मन हौख सारी पहन हो तो मैंने सारी पहन है मेरे चैन्यापश भी आ झालिए पे कि आप सारी पहन पेच्छे बहुत अच्छे लगते हैं चलो आज सबस्टा तो मैंने समय चलो सारी लगा लेती हूँ यही पहन लेती है तो मैंने इसलिए ना मैंने यहापर यह पर प्राबलम नहीं हो रही है कि मतलब गर्मी में 3-4 का ब्लाउज देन के बहुत जादे यजीव लगता है सारी ब्लाउज देने हैं और मौसम इतना अच्छा मतलब ठंडा ठंडा सा किया हुआ है कि मतलब कोई मतलब प्राबलम नहीं होगी सारी ब्लाउज के पाम करने में तो अभी मैं जा रही हूँ चाइपी में और इसके बाद आज में भी में खूइदर में बूगिंग करने जाओगी अच्छे में आज नास्ता नहीं बनाओंगी डिरेक्टली मैं आज लांज बना लूगी क्योंकि दो ढ़ाई बज़े से फिर हमें चाइपी के फिर लांज बनाने और थोड़ा सा आसपास में आपको एक दूर साउम सुनाई दे रहा होगा हुआरे घाट को कुछ लोग भी आए हो रहे है और आपास भी रहा है उत्रीस आप इसके लिए माइन मत करेंगा और अब मैं चाई पिने के बाद आ गही हूँ कचण में और कीचण में आने के बाद मैंने एक तरफ पहले चाबल रखा हुआ है पकने के लिए और दूसरी तरफ मैंने एक प्लेट में थोड़ा सा मूंग डाल निकाल लिया था और कुकर को कर लिया है गरम और उसी कुकर में बिना कुछ आड़ के हुए सुखा कुकर में ही मैं मूंग डाल को फ्राई कर रही हूँ तो किसी ने मुझे सजेश्ट किया कि आप पहले कुको कर गरम करके उसमे मुंग डाल के ऐसे ही फ्राइ कर लो और फिर वास्ट करके फिर आप डाल बनाया करो तो इसी वज़े से यहाँ पर मैं उसी टाइप से कर रही हूँ तो इसे मैं हलका सा गोल्डन ब्राउन होने दूँगी और उसके बाद जाके मैं इसको फिर वास्ट करके पकाऊंगी तो दाल जो है अब गोल्डन ब्राउन कलर का हो चुका है तो मुंग डाल ने अपना कलर अच्छी तरह की से चेंज कर लिया है और अब मैंने एक कटोरी में पानी भरके रख लिया है और इसके बाद डाल को मैं उसमें ही ट्रांसपर कर रही हूँ और थोई देर सोक करके लगाओंगी तो दाल बनके रेडी हो जाएगी और अच लेसुन मिर्ची नहीं बनेगा तो इसे मुंग डाल हमेसा मैं लेसुन और मिर्ची से चोका करते थी पर आज मैं इसकी चोक नहीं लगाओंगी एसे ही रहेगा ये क्योंकि आज हम लोग बीना प्याज लसंग के खाना बनाने वाले हैं और अब दाल चावल को पकने के लिए रखने के बाद अब मैं इस तरफ सब्जी की तेयारी करने जा रही हूँ तो सब्जी की में मैं भी आलू का भूजिया और बेंगन का फ्राय वनाने वाले हूँ Actually मेरी सब्जिया भी खतम हो रही है तो फ्रीज में एक बेंगन परा हुआ था इसी वज़़े से मैं हैं याँ पे बेंगन का फ्राय बना रहे हूं और आलू का भुजिया इसले बना रहे हूं क्योंकि आज प्याज लसन बाली कोई भी सब्जी बननी नहीं है तो बिना प्याज लसन का कोई भी सब्जी अच्छा होता नहीं है तो एकदम सिंपल सा साधा सा यह आलू का भुजिया बना रहे हूं और मैं यह आप एक चीज बोलना चाह रहे थी, मुझे सब्जी बगेरा काटने की बहुत आदत है, तो इसी वज़े से मैं यहाथों में ही रखके आलो बगेरा की पतले-पतले साइज की कट कर रही हूँ, आपको अगर आदत ना हो तो आप इस तैप से ना करें, बना आपके अगली में लग सकता है, पहले मेरी भी लग जाती थी, पर अब नहीं लगते, अब आदत हो चुकी है, तो आपको अगर आदत नहीं है, तो आप चौपिंग वोट का इस्तमाल जरूर करें, पर मुझे आदत हो चुकी है, तो इसी बज़े से मैं यहाथों से पतले-पतले सा और आप यहाथों से उतार लिया था, और दाल को दूसरी तरफ रखा हुआ है, और इस तरफ मैंने कराई रखे, अब मैं आलू का भूजिया फ्राई करने जा रही हूं, तो बैंगन जो है, और बैंगन फ्राई करने के बाद ओल जो है, और कराई भी थोड़ी से काली-काली तो इसी वज़े से पहले मैं आलू का भूजिया फ्राई कर रही हूं, और बाद में इसी कराई में बैंगन फ्राई करके निकाल लूँगी, तो एही हो जाएगा हमारा आज का siitä लंच, डाल चाऑल, आलू का भूजिया और बैंगन का फ्राई, और आप यहां पर देख रहे मैंने तावजू और प्लिट में सब्लम सब्हूरा खासी के लिए हुआ है तो यहां मैंने ग़िस सब्सके का थाल्म शलिए यह सब़ाम बाट रहा में भावदी सुलिय, जो द्यूदल क्तुलिर में नोब में के लिए फिचुल भी सब्सक्राइब रहा हुआ होुआ है अब लंज करने के बाद आ गई हूँ मैं एक और रूम में हमारी घर के एक और रूम है यहां पर लगा हुआ है यहां पर पार्टी ब les पर गई वह कर दो पूर। कर दो और यह बालकनी एरिया यह पर मेरी मामी जी आप सच्छंग के लिए तो उन्होंने पहले जो जिस तरफ से रोस्नी आती है वैलकिनी की उधर एक चादर लगा कर किया हुआ है क्योंकि ये बारिस का मौसम है तो बहुत ज्यादा जीटा आ रहा था मने पानी का जीच्छी आ रहा था तो इसी विज़े से चादर लगा दिया है उन्होंने ताकि अब दीरी-दीरे करके आने लगे हैं तो इस ताब से तैयारी होते हैं हमारे घर पे और अब मैं जा रही हूँ और यहां पर मैंने परवल को छील लिया है मैं अपने आपको काम करते हुए बिल्कुल नहीं दिखा सकती मैं ट्राइपोड लेके नहीं आई हूँ और मैं जब मौका मिल रहा है तब थोड़ा थोड़ा दिखा रही हूँ तो यह वाली मेरी मजली वाली भावी एक तरफ खीड रखा हुआ है उन्होंने और दूसरी तरफ आलू बोइल करने रखा हुआ है अभी आलू परवल को सब्जी बनाएंगी तो अभी थोड़े दिर पहले मैंने आपको दिखाया कि मेरी बड़ी वहावी परसाद बना रही थी तो जो वाली ओविन में उपरसाद बना रही थी प्रसाद बनता है तो रॉड़ गरं और जब ऑलष और हुखा व्या फ्रवल फ्राइए दोटे में लुकार्च बनारी है जब तक मैं खीड देखर ही हूँ पर बीच बमें मैं के कर रही हूं तो इंहां पर और सुझ भी रिंग रख रही हूं किसलिए यहांपर उने के लिए रख रही है और दुसरे तरब जो अलू यू रू बहुत आप रहेड का है कि अड़ो feel Jimmy को चिल के यहां पर इन दिए कट हैसे के बाद मसाला फ्राई होने के बाद आलो को उसमें एड़ कर दिया जाएगा तो यहां पर हम लोग सब मिल जूल के काम करते हैं तो काफी सारे लोगों को खाना बनना होता है तो बिल्कुल भी प्रावलम नहीं होता है जो इधर एक दूसरे के साथ बाद भी कर रहे हैं उदर म काम एक साथ होते रहता है और बाचीत भी हमारा चलते रहता है तो जो भी हमें बनाना था जितना भी हमें खाना बगड़ा बनाना था उपन के रेडी हो चुका है तो बस इस सब्जी में ग्रेवी डालना रह गया था तो ग्रेवी वह बड़ी वाली जेठानी ने अपने और दूसरी तरफ मेरी छूटी बाली भावी ने चाय रखा हुआ है सब के लिए बनाने के लिए और उधर डेस्टी में खीर भी बनके रेडी हो जुका है तो सारा सब कुछ हम लोगों ने बना के रेडी कर लिया है और बस ध्रक ध्रक के उन्हें रखा हुआ है जब सत्संग क आर्टी बगेरा इस्तार्ट होगा उसके बाद हम लोग पूरी बदला सखने के लिए चले जाएंगे तो अभी मैं उस च्छत के उपर और पीछे थुरा से सट्संग कावा जा रहा होगा तो अभी मैं उस च्छत के उपर नीजे से दिर्कली उपर आगे हो मैं रूज में न आजाता है तो इसले मैं फ्राइपर भी नहीं राखा था और अजब जब भावी मुआक मिलता था मैंने बीच बीच में थ्रसत दिखाया है और सिधा मैं नीचे से उपर आ गई हूँ अभी संधा देने के लिए सांच का टाइम हो रहा है तो अभी जारी में संधा देने के तो यहां पर देखे मेग पुरा अंधिरा किया हुआ है पुरा काला काला बादल जो है यहां पर चाय हुए है तो मैं आपको यहां पर मेग नहीं दिखा रहे हैं मैं आपको यहां पर कववा दिखा रही हूँ कितना सारा कववा हमारे घर के पास ही इस टाइप से गोल गोल तो आटा जो है मैंने पहले ही गुंद के रख दिया था तो भावी ने जल्दी से उनके पेरे बना लिया है और पेरे बनाने के बाद वहापे पूरी बेल रही है और यह चोटी वाली भावी जो है पूरी चाक रही है तो ऐसे ही हम लोग काम करते हैं अभी ओधोनों कर रहे है अब मेरी एक और भावी भी आ गई है यहां पर पूरी बेने के लिए टब तक मैं इस तरब चाई बना रही हूं सारे सत्संघ्यों के लिए इसलिए मैं आप अभी नई कर रही हूं तो उन सब वाली भावी जो है उनकी बेटी को खिलाने का टाइम हो रहा था उनका तो उनकी बेटी जो है बहुत छोटी है अभी तो पुछ से ने खा सकते हैं तो अभी उन्हें चले गई है और मैं अब पूरी बगरत चान रही हूँ और इधर मेरी भाविया जो है किस टाइप से बैठी वह मेरी मदरी लॉकर रूम है तो उसी में हम लोगों ने टीवी को आन करके रखा हुआ है जैसे कि चार ओफर में 40 रंच आइए था तो हम लोग बात कर रहे हैं यह सब 12 के बज़े से हुआ है तो हई सब हम लोग बात कर रहे थे कि यह बगवान अगर कल में आच हुआ रहा है क्योंकि सब को मैं अभी टाइम हो रहा है सारे दर्स और मैं आगे हुआ हुआ है और खाना पीना जो है मैंने नीचे खा लिया था और हज़िंदी का खाना लाके मैंने धग दिया है और इधर अभी रखा हुआ है ओ जबाएंगे तो खाना चाहिए और अब मैं जा रही ना कौपी बगड़ा लेके पैठा हुआ है ताइम सहरे दर्स हो रहा है पर मुझे अभी पढ़ाना परेगा तो क्योंकि अभी काम कम्प्लेट करके मैं जातु पर आई हुआ हूँ तो इसकोल का लिए होमबग है ना ओ मुझे अभी कराना परेगा तो अभी मैं उसी जारी ह करना आवने में नेक पिर में नेक पिर में तब तक लिए, बबाए